आज हम बनाएंगे पत्ता गोभी का चटपटा सलाद। सलाद बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है। आप इसे वेट लॉस के दौरान खाएं या फिर ऐसे ही खाएं, खाने में ये बहुत ज़्यादा टेस्टी और हेल्दी है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। सलाद बनाने के लिए मैंने यहाँ पर 150 ग्राम पत्ता गोभी को पतला पतला कट कर लिया है। यहाँ पर आप पत्ता गोभी को जितना पतला कट करके लेंगे सलाद खाने में उतना ज़्यादा टेस्टी लगेगा। अब हम एक बाउल में एक चम्मच ऑयल लेंगे। अगर आपके पास ऑलिव ऑयल हो तो उसका इस्तेमाल करें या फिर सरसों के ऑयल को छोड़कर किसी भी ऑयल को ले सकते हैं। अब इसमें एक चुटकी हींग डालेंगे। कच्ची पत्ता गोभी किसी किसी को गैस करती है तो यहाँ पर आप हींग ज़रूर से डालें। अब इसमें एक चौथाई चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च, एक चौथाई चम्मच मोटी कुटी हुई काली मिर्च, एक चौथाई चम्मच गरम मसाला, दो चुटकी काला नमक और दो चुटकी सादा नमक डालेंगे। अब इसमें एक चम्मच नींबू का रस और काफ़ी सारा हरा धनिया डालेंगे। अब इन्हें अच्छे से मिक्स करेंगे। मैं यहाँ पर अच्छे कलर के लिए इसमें एक चौथाई चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल रही हूँ। यह ऑप्शनल है, आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। अब हम मिक्स किए मसालों या ड्रेसिंग को पत्ता गोभी में डालेंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे। ध्यान रहे, आप ड्रेसिंग को पत्ता गोभी में तभी मिलाएं जब आप इसे सर्व करने वाले हों। अगर आप इसे पहले से ही मिला देंगे तो पत्ता गोभी नमक के साथ मिलकर पानी छोड़ देगी और क्रंची नहीं रहेगी। लीजिए, अब पत्ता गोभी का चटपटा, हेल्दी और बहुत ज़्यादा टेस्टी सैलेड बनकर तैयार है। अब ऊपर से थोड़ी भुनी हुई तिल डालकर इसे सर्व करेंगे। सलाद बहुत ज़्यादा क्रंची और रिफ्रेशिंग है। अब आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें।